सभी साथियों को जय हिंद। मैं आपका साथी Dr. Ashok sharma एक बार फिर से आप सब लोगों के साथ। आज की इस क्लास में हम लोग के टेस्ट का सॉल्यूशन करेंगे। ये टेस्ट हमने आप लोगों का कल लिया था और आप सब लोगों ने इस टेस्ट को दिया, बहुत अच्छे मन से दिया, बहुत बड़ी संख्या में इस टेस्ट को बच्चों ने दिया। ये टेस्ट हमने कल फ्री किया था, जो भी बच्चे चाहें वो दे सकते थे। ऐप पे ऐप डाउनलोड करके, ऐप Winners World, इस पे जिन भी बच्चों ने टेस्ट दिया, बहुत सारे बच्चों ने टेस्ट दिया था। आज हम इस टेस्ट का सोल्यूशन करेंगे। टेस्ट का सोल्यूशन करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि हम किस प्रकार के टेस्ट तैयार करते हैं। जब टेस्ट को तैयार करते हैं तो किन-किन बातों को ध्यान में रखा जाता है। मैं जब भी टेस्ट तैयार करता हूँ तो सबसे पहले इस बात का ध्यान रखता हूँ कि पुराने क्वेश्चन पेपर्स में किस प्रकार के, किस पैटर्न के और किस स्तर के क्वेश्चंस पूछे हुए हैं। सबसे पहली बात ये ध्यान रखते हैं कि जब भी हम टेस्ट तैयार करते हैं तो इस बात का विशेष ध्यान रखा जाता है कि पुराने क्वेश्चन पेपर्स में किस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे हुए हैं, ताकि बच्चा उस टेस्ट को देके एग्जाम के लिए अच्छे तरीके से तैयार हो सके। ऐसा नहीं कोई भी उटपटांग क्वेश्चन कहीं से भी ले लिया, उसी क्वेश्चन को डाल दिया, ऐसा नहीं किया जाता है। दूसरी बात का जो ध्यान रखा जाता है वो ये है कि टेस्ट देने के बाद बच्चे का उस टॉपिक से रिलेटेड जितने भी कॉन्सेप्ट हैं सभी कॉन्सेप्ट्स क्लियर होने चाहिए। इस बात का विशेष ध्यान रखा जाता है। ये टेस्ट शुरू करें उससे पहले मैं आप लोगों को बता दूँ कि जो भी candidates English grade first, English grade second या फिर रीट इंग्लिश की तैयारी करना चाह रहे हैं, ऑनलाइन तैयारी करना चाह रहे हैं, वे कैंडिडेट्स प्ले स्टोर से Winners World इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लें। यहां आपको कंप्लीट सिलेबस ऑथेंटिक बुक्स की पीडीएफ के माध्यम से, ऑथेंटिक बुक्स की एक्सरसाइज, वहां से एग्जांपल्स, बहुत ही ऑथेंटिक कंटेंट के साथ आप लोगों को सिलेबस करवाया जाता है। जो भी कैंडिडेट चाहता है प्ले स्टोर से ऐप डाउनलोड करे और वहां से कोर्स आप पे ज्वाइन कर सकते हैं। किसी भी प्रकार की जानकारी आप चाहते हो तो ये व्हाट्सएप नंबर है, इन पे आप मैसेज करके जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, सूचना प्राप्त कर सकते हैं। अब हम आज इस टेस्ट का सॉल्यूशन करेंगे। एक-एक चीज को बहुत ठीक ढंग से, बहुत ठीक ढंग से हम चीजों को समझने का प्रयास करेंगे, एक-एक कॉन्सेप्ट को क्लियर करने की कोशिश करेंगे। पहला क्वेश्चन आप लोग देखिएगा, क्या है पहला क्वेश्चन आपके पास। ये पहला क्वेश्चन है।
जिन बच्चों ने कल टेस्ट नहीं दिया वो आज इस YouTube चैनल के माध्यम से, इस YouTube वीडियो के माध्यम से टेस्ट दे सकते हैं और अपने आंसर्स कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है देखो बेटा, पहला क्वेश्चन है the more he eats the fatter he gets, I saw him in the restaurant yesterday. इसमें कुछ वर्ड्स को अंडरलाइन किया हुआ है। इसमें इस वर्ड द को अंडरलाइन किया हुआ है। कौन से वर्ड को अंडरलाइन किया हुआ है? द वर्ड को अंडरलाइन किया हुआ है। फिर यहां भी इसी वर्ड को अंडरलाइन किया हुआ है द को, और यहां भी इसी वर्ड को अंडरलाइन किया हुआ है। इसी प्रकार के क्वेश्चंस आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं, जहां एक शब्द को एक से ज्यादा बार यूज किया जाता है और पूछा जाता है कि वो अलग-अलग तरह, अलग-अलग जगह कौन सा Parts of Speech है। इस प्रकार के क्वेश्चंस एग्जाम में हर बार पूछे हुए हैं। सेकंड ग्रेड में हर बार इस प्रकार के क्वेश्चंस आते हैं। आप लोग बताएंगे कि ये जो शब्द THE है, यहां कौन सा Parts of Speech है, यहां कौन सा Parts of Speech है और यहां कौन सा Parts of Speech है, ये आपको बताना है। और नीचे आपके पास ऑप्शंस हैं, फटाफट आप लोग अपना आंसर कमेंट बॉक्स में लिख दें। फिर हम एक-एक चीज को बहुत ठीक ढंग से समझने समझाने का प्रयास करेंगे। ये जो शब्द है THE, यहां ये कौन सा Parts of Speech है? Parts of Speech जानने के लिए हमें समझना पड़ेगा कि ये शब्द कौन से शब्द के लिए आया है, कौन से शब्द को मॉडिफाई करता है, कौन से शब्द को क्वालिफाई करता है। ये सब बातें जानेंगे तभी तो हम समझेंगे। इसके लिए हमें इस शब्द को जानना होगा कि ये जो MORE ये शब्द है, ये कौन सा Parts of Speech है, क्योंकि इस द का संबंध जो है वो इस मोर से है। यदि मोर नाउन है, यदि आपका ये मोर MORE मोर यदि नाउन है, तब आप मान के चलिएगा कि ये जो शब्द द है ये डिटर्मिनर है। है क्या मोर नाउन? मोर नाउन यहां नहीं है, इसका मतलब ये डिटर्मिनर भी नहीं है। नाउन होगा तभी तो डिटर्मिनर होगा, तो फिर क्या है ये? इसके लिए हमें इस शब्द को जानना पड़ेगा कि MORE ये शब्द कौन सा Parts of Speech है। चलो भाई फटाफट कमेंट बॉक्स में लिख दो कि यहां हो सकता था कि एग्जाम में आपको इस MORE को अंडरलाइन कर दिया जाता और पूछता कि ये कौन सा Parts of Speech है। ये भी तो पूछ सकता है एग्जाम में, बिल्कुल पूछ सकता है। बताओ भाई फटाफट आप लोग लिखते चलिएगा अब पूरे जोश के साथ, पूरे मन के साथ। बेमन से कोई नहीं बैठे यहां, बेमन से क्लास कोई नहीं ले, पूरे मन से एकदम ये सोचते हुए कि ये एग्जाम का पेपर है, मुझे इस क्लास से कुछ सीख के जाना है, कुछ नए कंसेप्ट मेरे क्लियर होने चाहिए। बताओ भी मोर कौन सा Parts of Speech है? चलो मैं बताता हूं कौन सा है। ये सेंटेंस इस प्रकार हो सकता था क्या, देखो ही ईट्स मोर। अब बताओ भाई ये मोर क्या है, एम ओ आर ई। ये जो मोर है यहां ये एडवर्ब है। क्या है ये? एडवर्ब है, ठीक है, क्योंकि भी क्या है, ईट के साथ आया है, कितना खाता है, ज्यादा खाता है, ठीक है। ये जो वर्ड आपका ये है, ये आपका मोर जो वर्ड है ये यहां एडवर्ब है। क्लियर हो गई ये बात। बहुत सारी बुक्स में इसी प्रकार को एक्सप्लेन करते हुए कि ये क्या है, डिटर्मिनर है मोर। क्या है भाई ये डिटर्मिनर है। बहुत सारी बुक्स में आपको इस प्रकार से भी एक्सप्लेन किया जाता है कि क्वांटिटी बताता है, इसलिए क्या है ये डिटर्मिनर है। तो ये एडवर्ब है, यहां यहां क्या है ये एडवर्ब है। और इस एडवर्ब के लिए कौन सा शब्द आया है, द आया है। क्लियर हो रही है बात ये। और वे शब्द जो एडवर्ब को मॉडिफाई करते हों, आप सब के सब जानते हैं वे शब्द क्या होते हैं। बताओ भाई वो शब्द क्या होते हैं जो एडवर्ब को मॉडिफाई करते हों, वे शब्द क्या कहलाते हैं? वे शब्द एडवर्ब कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं बेटा? वे एडवर्ब कहलाते हैं। इसका मतलब यह हुआ कि इस सेंटेंस में जो द पहली बार यूज हुआ है वो क्या है, वो आपका एडवर्ब है। ये बात क्लियर हो गई। अब देखिएगा ऑप्शन में एडवर्ब में ये भी एडवर्ब है, ये भी एडवर्ब है, दो आपके पास एडवर्ब हैं। इसका मतलब ये आपका आंसर नहीं हो सकता और ये भी आपका आंसर नहीं हो सकता। चलो आगे बढ़ते हैं। हमने एक ही क्वेश्चन में इस बात का ध्यान रखा है कि आपका कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर हो जाए। दो तीन शब्दों को इसीलिए अंडरलाइन किया है कि आप कई चीजों को एक साथ समझें, टेस्ट देने का आपको फायदा हो, इस सोल्यूशन देखने का आपको फायदा हो, कई चीजें आपकी क्लियर हों। आगे बढ़ते हैं अभी। चलो एक बात और देखो कि मानो आपने इसको डिटर्मिनर मान लिया, तब क्या होता वो? तब भी द क्या होता, एडवर्ब ही होता, क्योंकि फिर डिटर्मिनर को मॉडिफाई करता तब भी क्या होती, एडवर्ब होती। ठीक है, चलो अभी आगे देखो, ये है आपका the fatter, F A T, fat कौन सा Parts of Speech है बताओ भी? एफ ए टी फेट कौन सा Parts of Speech है? एडजेक्टिव है। यहां ये उसकी कंपैरेटिव फॉर्म है। ये जो आपका आर्टिकल the आया है ये किसके लिए आया है? इस फेटर के लिए आया है। क्लियर होगी बात। और वे शब्द जो एडजेक्टिव को मॉडिफाई करते हो, किसको मॉडिफाई करते हो बेटा? वे शब्द जो एडजेक्टिव को मॉडिफाई करते हो वे भी क्या होते हैं? वे भी एडवर्ब होते हैं। तो ये यहां भी क्या है? एडवर्ब है। इसका मतलब पहले दो अंडरलाइन जो वर्ड हैं वो दोनों के दोनों क्या हैं? एडवर्ब हैं। इसका मतलब ये अपना आंसर क्या है? बिल्कुल सही है, ये आंसर आपका सही है।
चलो अब इसको भी एक्सप्लेन कर लेते हैं। यहां देखिएगा आर्टिकल द है, ये किसके लिए आया है? इस शब्द के लिए आया है। कौन से के लिए भी? ये जो आपका शब्द है कौन सा? रेस्तरा जो शब्द है, जिसको आप लोग रेस्टोरेंट भी कह सकते हैं, ये इस शब्द के लिए आया है। कौन से शब्द के लिए आया है भाई ये? ये आपका, और ये कौन सा Parts of Speech है बताओ भाई? रेस्तरा जो शब्द है जिसको आप लोग रेस्टोरेंट कह रहे हैं, ये कौन सा Parts of Speech है? ये नाउन है, नाउन है ना, इतना तो सब जानते हैं कि नाउन है। और जब नाउन को मॉडिफाई करें वे क्या कहलाते हैं? वे आपके डिटर्मिनर कहलाते हैं। इसका मतलब यहां ये क्या है? डिटर्मिनर है, जिसको आप लोग क्या कह सकते हो? आर्टिकल भी कह सकते हैं। तो ये क्वेश्चन क्लियर हुआ। एक क्वेश्चन में हमने एक से ज्यादा कॉन्सेप्ट्स क्लियर करने की कोशिश की। किसी भी बच्चे को किसी भी प्रकार का कोई कंफ्यूज नहीं रहना चाहिए, इस प्रकार का प्रयास हम करते हैं। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे। इस क्वेश्चन को आप फटाफट सोल्व कीजिएगा। इसी प्रकार का क्वेश्चन है, बिल्कुल इसी प्रकार का क्वेश्चन है। आप में से कई बच्चे ऐसे होंगे वो ये बता सकते हैं कि ये कौन सी बुक की एक्सरसाइज से तैयार किया हुआ है, कौन सी बुक है, बहुत ऑथेंटिक बुक है। आप लोग बताएं कोई कमेंट बॉक्स में कि सर इसमें से लगभग चार या पांच सेंटेंस आपने उस बुक में से जो कि क्यों लिए हैं, कोई बताए, हम देखना चाहेंगे। अदरवाइज मैं बताऊंगा कि इस टेस्ट को हमने तैयार करते समय कौन सी बुक को विशेष रूप से ध्यान में रखा था। बहुत ऑथेंटिक बुक है। ये क्वेश्चन आपका, water the roses taking some water from the water tank. Water को अंडरलाइन किया हुआ है। सेंटेंस देख लो पहले अच्छे से, इसका फंक्शन कहां है ये देख लो। शब्द तो वही है, डब्ल्यू ए, यही शब्द है बेटा। कौन सा शब्द है? डब्ल्यू ए टी ई आर। तीन जगह यूज हुआ है। आप बताइएगा कि तीनों जगह कौन कौन सा Parts of Speech है, बता देंगे। चलो बताइए। पहला में water the roses taking some water from the water tank. क्या कीजिएगा, इन रोजेज को क्या करिएगा, पानी दीजिएगा, इनमें इनमें पानी डालिएगा। क्या करते हुए, थोड़ा पानी लेते हुए, कहां से, पानी के टैंक से, पानी के टैंक से थोड़ा पानी लेते हुए इन गुलाब के फूलों में क्या डालिएगा, पानी डालिएगा। इस प्रकार का सेंटेंस है ये। समझ में आ गई बात आपके? यानी इंपेरेटिव सेंटेंस है। कैसा सेंटेंस है ये? Imperative, I M P E R A T I V E. कैसा सेंटेंस है बेटा? इंपेरेटिव सेंटेंस है। और इंपेरेटिव सेंटेंस की शुरुआत किससे होती है? वर्ब से होती है। यानी ये पहला जो अंडरलाइंड वर्ड है वाटर, ये वर्ब है। कैसे भाई? जिस प्रकार से अपन नहीं कहते ओपन दिस डोर, कहते हो कि नहीं कहते हो भाई? ओपन दिस डोर, ये कहा कि नहीं कहा हमने?
इसमें ओपन वर्ड क्या है? ये आपकी वर्ब है। Complete your homework, C O M P L E T, complete your homework, ये लिखा हुआ आपका कंप्लीट योर होमवर्क, ये लिखा हुआ है कंप्लीट योर होमवर्क, ठीक है। इसमें कंप्लीट जो वर्ड है ये कौन सा Parts of Speech है? कंप्लीट वर्ब इसमें, कंप्लीट वर्ड इसमें वर्ब है। Bring a glass of water for me, मेरे लिए एक ग्लास पानी लाइएगा। इसमें ब्रिंग वर्ड क्या है? इसमें ब्रिंग वर्ड वर्ब है, क्रिया है। इसका मतलब ये भी क्या है? वर्ब है। एक बात तो हमारे समझ में आ गई कि ये वर्ब है, ठीक है। ऑप्शंस की तरफ जाया करो फटाफट, थोड़ा सा सोल्व होते ही ऑप्शन की तरफ जाया करो। कौन कौन से में वर्ब है? पहला, दूसरा, दो में ही वर्ब है। इसमें ए ऑप्शन वर्ब है, इसमें वर्ब है। इसका मतलब ये दो आंसर आपके हो ही नहीं सकते। इस प्रकार की प्रैक्टिस कीजिएगा आप एग्जाम के लिए, ताकि एग्जाम में चीजें आप लोगों को बहुत आसान सी लगने लग जाएं। अब देखते हैं अपन दूसरा, taking some water, taking some water, some और ये वाटर, कुछ पानी लेते हुए। यहां जो वाटर शब्द है ये नाउन है। यहां क्या है बेटा? ये नाउन है। और सम जो है वो क्या है? डिटर्मिनर है। नाउन को मॉडिफाई, नाउन के नंबर या फिर नाउन की क्वांटिटी बताने वाले शब्दों को क्या कहते हैं? डिटर्मिनर कहते हैं। यानी सम यहां क्या है? डिटर्मिनर है। सम इस प्रकार का डिटर्मिनर है जो अनकाउंटेबल के लिए भी यूज होता है। सम किसके लिए? अनकाउंटेबल के लिए भी यूज होता है। और सम किसके लिए यूज होता है? काउंटेबल के लिए भी। सम बॉयज, छोटी छोटी बातों को ध्यान में रखना चाहिए। सम बॉयज भी ठीक है और सम बॉय, सम बॉय ऐसा नहीं लिखेंगे, सम वाटर लिख सकते हैं। क्या लिखेंगे? सम वाटर, ठीक है। तो ये आप चीजों को ध्यान में रखेंगे कि हमने क्या पढ़ा है। हमने ये देखा है कि यहां जो आपका है वो सम क्या है? डिटर्मिनर है, और वाटर क्या है? नाउन है। दो चीजें समझ में आ गई भी। इसमें देखिए नाउन कौन से में है? नाउन इसमें ये है, वर्ब के बाद यहां भी नाउन, वर्ब के बाद यहां भी नाउन। अब चलते हैं तीसरे की तरफ। From the water tank, from the water tank. अब बताओ भी इसमें क्या है? ये जो वाटर है ये यहां क्या है? ये इस टैंक को मॉडिफाई करने वाला शब्द है।
किसके लिए टैंक जो है? पानी का जो टैंक है उसकी बात कर रहे हैं ये, यानी टैंक क्या है यहां नाउन है, और इस नाउन को मॉडिफाई करने वाले शब्द क्या कहलाते हैं? एडजेक्टिव कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं बेटा? एडजेक्टिव कहलाते हैं। इसलिए ये जो शब्द यहां वाटर है ये क्या है? एडजेक्टिव है। समझ में आ गई बात आपके? आप देखिएगा एडजेक्टिव आपका ऑप्शन ये है, ठीक है भाई। तो ये क्वेश्चन किन किन का सही हुआ फटाफट कमेंट बॉक्स में लिख के बता दें कि सर ये मेरा सही हुआ और मेरा इससे कॉन्फिडेंस बढ़ रहा है। अच्छे क्वेश्चन सोल्व करने से, उनका कॉन्सेप्ट करने से सभी बच्चों का कॉन्फिडेंस निश्चित रूप से बढ़ता है। बेटा एग्जाम ओरिएंटेड चीजें तैयार करें, वे चीजें तैयार करें जो एग्जाम के लायक होती हैं, जहां से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं उस तरह की चीजें करेंगे तब चीजें बनेंगी। अदरवाइज मेहनत तो सभी करेंगे, ऐसा कौन है जो मेहनत नहीं करेगा? अभी सब लोग मेहनत कर रहे हैं, ये इंपॉर्टेंट नहीं है कि आप कितनी मेहनत कर रहे हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आप किस दिशा में मेहनत कर रहे हैं। आपका जो समय है क्या वो बहुत ऑथेंटिक चीजों पे, कॉन्सेप्ट बेस्ड चीजों पे लग रहा है या नहीं लग रहा है। आप चीजों को समझते हुए आगे बढ़ें बेटा। इंग्लिश में रटने जैसा कुछ नहीं है। ऐसा नहीं कि एक बार सर ने कहा सर वाटर तो अनकाउंटेबल नाउन है, इसका मतलब ये जहां कहीं भी यूज होगा वहां कैसा होगा, अनकाउंटेबल होगा, ऐसा नहीं है। Parts of Speech का मतलब होता है कि सेंटेंस में उस वर्ड के फंक्शन के अनुसार, उस शब्द के कार्य के अनुसार जब शब्दों का विभाजन किया जाता है उसको Parts of Speech कहते हैं। उस सेंटेंस में वो शब्द कौन सा काम कर रहा है इस हिसाब से उसको Parts of Speech कहा जाता है। चीजें क्लियर हो रही होंगी आपको। आगे बढ़ते हैं भाई, क्वेश्चन नंबर थ्री देखिएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये भी। क्या क्वेश्चन है मैं एक बार पढ़ के सुना दूं आप लोगों को। Question number three, the very fine ship has already sailed right around the world. Question देखिएगा क्या बनाया हमने इसमें। Identify the adverb qualifying an adjective from the above. आपको इस सेंटेंस में एडवर्ब ढूंढनी है। क्या करनी है? आइडेंटिफाई द एडवर्ब. एडवर्ब ढूंढनी है, वो एडवर्ब ढूंढनी है। एडवर्ब तो ढूंढनी ढूंढनी है, आपको वो एडवर्ब ढूंढनी है जो एडजेक्टिव को क्वालिफाई कर रही हो। यानी इस सेंटेंस में एक से ज्यादा एडवर्ब हैं, आपको सिर्फ उस एडवर्ब को ढूंढना है जो एडजेक्टिव को मॉडिफाई कर रही है, इसलिए एडवर्ब है। ठीक है, पहले एक काम करो, इस सेंटेंस में कितनी एडवर्ब हैं ये बताइए आप तो पहले।
यह भी तो पूछा जा सकता है कि सर इसमें कितनी एडवर्ब है ये बताओ, फटाफट लिख के बताओ भाई, पूरे मन से, पूरे सोच समझ के। ऐसा नहीं है कि आप लोग हमारी क्लास लें और आपको बिना सोचे समझे आंसर करने का मौका मिल जाए, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। आपको सोचना पड़ेगा, आपको पूरे मन के साथ देखना पड़ेगा, तब जाके आप आंसर कर पाएंगे। टाइम पास के लिए यहां कोई नहीं बैठे, कोई मतलब नहीं है टाइम पास करने वाले बच्चों का। कितनी है भाई बताओ फटाफट। चलो मैं बताता हूं। एक तो इसमें क्या है, वेरी, क्या इसमें वेरी है, दूसरी क्या है, ऑलरेडी है, और तीसरी क्या है, राइट है। There are three adverbs in this sentence. इस सेंटेंस में कितनी एडवर्ब हैं? तीन एडवर्ब हैं इसमें। कौन सी? वेरी। वेरी क्यों एडवर्ब है ये बताइएगा। ये फाइन के लिए आई हुई है, fine, the very fine ship, very fine ship, वो ही फाइन शिप, ठीक है। फाइन जो आपका वर्ड है ये कौन सा Parts of Speech है बताओ भाई, इतना तो पता होना चाहिए आपको। फाइन जो है वो आपका एडजेक्टिव है। क्या है भाई आपका ये? एडजेक्टिव है। A D J E C T I V, क्या है ये? एडजेक्टिव है। क्लियर हो गई बात ये। चलो, एडजेक्टिव को मॉडिफाई करने वाला शब्द क्या है? एडवर्ब है। ये क्या है आपकी? ये आपकी एडवर्ब है। पूछा क्या था? वो एडवर्ब ढूंढो जो क्या करती हो, इस सेंटेंस में एडजेक्टिव को मॉडिफाई कर रही हो, क्योंकि एडवर्ब दो तीन प्रकार से होती हैं। कैसे? वे वर्ब, वे शब्द जो वर्ब को मॉडिफाई करते हो, वे शब्द जो एडजेक्टिव को मॉडिफाई करते हो, वे शब्द जो एडवर्ब को मॉडिफाई करते हो, सारे के सारे क्या होते हैं? सारे के सारे एडवर्ब होते हैं। तो ये है। दूसरा देखिएगा, ये ऑलरेडी जो है ये भी क्या है? एडवर्ब है। हैज ऑलरेडी सेल्ड, ये वर्ब के लिए यूज हुई है। उसके बाद देखिएगा राइट जो वर्ड है ये भी क्या है? एडवर्ब है। Right round the world, right round the world, ये है किसके लिए? राउंड के लिए। राइट राउंड द वर्ल्ड ये इसके लिए यहां है, ये प्रेपोजिशन के लिए है। आपको जान के बड़ा अच्छा लगेगा कि सर प्रेपोजिशन को मॉडिफाई करने वाले शब्द भी एडवर्ब होते हैं क्या? हां, प्रेपोजिशन को मॉडिफाई करने वाले शब्द भी क्या होते हैं? एडवर्ब होते हैं। और ये इसलिए एडवर्ब है कि ये क्या है, इस प्रेपोजिशन के लिए आई हुई है। राउंड जो यहां है ये प्रेपोजिशन है। ये भी पूछ सकते हैं आपसे कि राउंड कौन सा Parts of Speech है, यानी Parts of Speech आपको कहीं से भी पूछा जा सकता है और आप उसके लिए बिल्कुल क्या रहेंगे, तैयार रहेंगे। तो आपको हमने बताया कि इसमें कितनी एडवर्ब हैं और क्यों हैं, ये भी बताया। आपका जो आंसर है अब वो आपके समझ में आ गया होगा कि इसमें कौन सा आपका आंसर है और वो कौन सा है, वेरी इसका आपका आंसर है। ठीक है भाई, चलो भाई, जिस जिसका सही हुआ वो बहुत अच्छी बात है, जिसका नहीं हुआ वो कम से कम एग्जाम में इस प्रकार के क्वेश्चंस गलत नहीं करेगा। एग्जाम से पहले गलतियां करना कोई बड़ी बात नहीं है, उनसे कॉन्फिडेंस लूज नहीं करना। जिन बच्चों के मार्क्स इस टेस्ट में कम आए हैं वो डीमोटिवेट नहीं हो बेटा, घबराने की जरूरत नहीं है। एग्जाम से पहले कितनी भी गलतियां कर लो वे आपके फायदे ही की हैं, क्योंकि आप फिर वो गलती एग्जाम में नहीं करेंगे। टेस्ट बहुत दें, टेस्ट देने का यही फायदा है कि जो क्वेश्चन टेस्ट में गलत हो जाता है फिर वो एग्जाम में गलत नहीं होता है। चलो अभी आगे बढ़ते हैं, फटाफट आगे चलते हैं। Question number 4, identify the sentence with conjunction before. आपको वो सेंटेंस ढूंढना है जिसमें बिफोर को कंजंक्शन के रूप में यूज किया हुआ है। चलो भाई फटाफट आंसर कर दो, ए बी सी डी में कौन सा आंसर सही होना है, थोड़ा जल्दी करें। सेंटेंस पढ़ते हैं अपन। पहला सेंटेंस है, A student was standing before the gate. A student, a student, student होता है, student. A student was standing before the gate. यानी यहां before word conjunction है क्या? अगर कंजंक्शन है तब तो ये कहो कंजंक्शन है, और क्यों है ये भी बताओ साथ, और यदि कंजंक्शन नहीं है तो ये बताओ कि कंजंक्शन क्यों नहीं है। दोनों चीजें बतानी पड़ेंगी आपको, तब आपका कॉन्सेप्ट क्लियर मानते हैं। मैं कहता हूं कि साहब ये कंजंक्शन नहीं है। अब बताओ आप ये कंजंक्शन क्यों नहीं है? क्योंकि कंजंक्शन इसलिए नहीं है कि इसके बाद किसी भी क्लोज का प्रयोग नहीं किया हुआ है, इसलिए ये कंजंक्शन के रूप में यूज नहीं हुआ है। तो फिर ये बताओ कि किसके रूप में यूज हुआ है? यदि ये कंजंक्शन के रूप में यूज नहीं हुआ तो फिर ये बताना पड़ेगा ना कि क्या है। बताओ फिर क्या है ये? ये बेटा ये प्रेपोजिशन है। ये क्या है? प्रेपोजिशन है। आप कहेंगे सर जी प्रेपोजिशन क्यों? क्योंकि ये नाउन के साथ आ रहा है, बिफोर the gate किसके सामने? गेट के सामने, इसलिए ये क्या है? प्रेपोजिशन है। क्लियर हो गई बात ये? ठीक है, समझ में आ गई यहां तक? चलो आगे बढ़ते हैं। I never saw such a thing before. I, मैंने कभी नहीं देखा ऐसी चीज पहले। बिफोर, यहां बिफोर क्या है यह भी बताना पड़ेगा आपको। यहां बिफोर जो है वो एडवर्ब है। क्या है बेटा? एडवर्ब है। क्यों है एडवर्ब? जब तक आपको इस बात का नहीं पता कि ऐसा क्यों है, इसका मतलब आपको आंसर नहीं आता। यहां यदि तुक्का लग भी गया तो एग्जाम में नहीं लगेगा, इस बात की गारंटी मान के चलेगा। भाग्य ठीक होगा तो ही बात बनेगी। ये और इस दोनों में क्या अंतर है? इस और इस दोनों में क्या अंतर है? एक में बिफोर द गेट है और एक में बिफोर है। एक में बिफोर द गेट है और एक में क्या है? बिफोर है। इसके बाद नाउन नहीं है, बिफोर इसके बाद कोई नाउन नहीं है, इसके बाद नाउन नहीं है, इसका मतलब ये जो है ये एडवर्ब है। क्या है बेटा? ये एडवर्ब है, समय बता रही है, ये क्या है? एडवर्ब है, इसका किसी से रिलेशन नहीं है, ये आपको समय बता रही है, इसलिए क्या है ये, समझ में आ गई बात बेटा। इस प्रकार का हमने आपको जब एडवर्ब पढ़ाए थे तब एक अलग से चैप्टर करवाया था, difference between adverb and preposition. याद है आप लोगों को कि difference between adverb and preposition, तो ये क्या है यहां, ये यहां एडवर्ब है, ठीक है। I will call you after, I will call you later, मैं आपको बाद में कॉल करूंगा, ठीक है। क्या है वो? एडवर्ब है, ठीक है। यदि उसके बाद कोई नाउन होता तो वो क्या हो सकती थी? प्रेपोजिशन हो सकती थी। जिस प्रकार से after lunch, after lunch, lunch के बाद, I we will talk about it after lunch, हम इसमें लंच के बाद बात करेंगे, तो आफ्टर लंच है तो वहां आफ्टर क्या है? वहां आफ्टर प्रेपोजिशन है। क्लियर होगी बात भाई? चलो, ये आपकी क्या है? ये आपकी यहां एडवर्ब, यहां प्रेपोजिशन। चीजों को समझो बेटा। उसके बाद देखिएगा, he took the book before he had paid for it. इसको समझो अच्छे से। एक क्लॉज आपकी ये है, एक क्लॉज आपकी ये है। कितनी क्लॉज हैं बताओ भी, कितनी क्लॉज हैं? दो क्लॉज हैं आपके पास। दोनों क्लॉजेज को कौन जोड़ रहा है? दोनों क्लॉजेज को एक शब्द जोड़ रहा है, वो कौन है? बिफोर है। इसलिए ये जो शब्द आपका ये, ये क्या है? कंजंक्शन है। ये क्या है बेटा? ये कंजंक्शन है। हमारे जो विनर्स हैं, मेरे जो विजेता हैं, वो इस बात को बहुत अच्छे से समझते हैं। उन्होंने इस क्वेश्चन को बहुत ठीक ढंग से सोल्व किया होगा और इस बात की मुझे बड़ी संतुष्टि होती है क्योंकि हमने इन चीजों को बहुत ठीक ढंग से अलग-अलग करके चीजों को एक्सप्लेन किया था। एक क्वेश्चन से आपने कितनी चीजें सीखी, एक क्वेश्चन से आपने प्रीपोजिशन सीखा, इसी क्वेश्चन से आपने क्या सीखा, दूसरा टॉपिक सीखा, एडवर्ब सीखा, इसी से आपने क्या सीखा, कंजंक्शन सीखा। इस प्रकार के क्वेश्चंस विशेष रूप से आप लोगों के लिए तैयार किए जाते हैं ताकि आप अपने मस्तिष्क पे क्या करें, थोड़ा सा जोर डालें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भाई, क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं। Next question, are you coming father? पिताजी आप आ रहे हैं क्या? Are you coming? Question क्या है देखिएगा, क्वेश्चन ये है कि the noun used in the above sentence is in. पहले तो ये बताओ नाउन कहां है ऊपर यूज, ऊपर कहां यूज हुआ है नाउन? छोटी सी बात है, ये है नाउन, ये क्या आपका नाउन यूज हुआ है। ये किसमें है? Nominative case.
क्या नॉमिनेटिव केस में है? एज ए सब्जेक्ट है? नहीं है तो फिर क्या है? वोकेटिव केस। वोकेटिव क्या होता है? जब किसी नाउन को एड्रेस की फॉर्म में यूज किया जाता है, एड्रेस किसी को संबोधन के फॉर्म में यूज किया जाता है। कल एक बच्चा पूछ रहा था कि सर ये वोकेटिव क्या होता है, हमने उसको जवाब दिया। हालांकि एक बार हम सोच रहे थे कि उसको कल टेस्ट में ही समझा देंगे, लेकिन बच्चे को लगता है कि सर जवाब नहीं दे रहे, मैंने क्वेश्चन किया और सर ने मेरा जवाब नहीं दिया, तो बच्चे को ठीक नहीं लगता है। इसलिए हम कोशिश करते हैं कि जितने भी बच्चे हमसे क्वेश्चन पूछते हैं व्हाट्सएप के माध्यम से या किसी भी माध्यम से, तो हम कोशिश करते हैं कि सबका रिप्लाई करें। तो ये वोकेटिव का मतलब होता है जब किसी नाउन को एड्रेस की फॉर्म में, संबोधन के फॉर्म में यूज किया जाए, तब वो कौन सी केस होती है? वोकेटिव केस होती है। तीसरा जो इसमें ऑप्शन है वो है एक्यूजेटिव केस। ये क्या होता है? आप लोग फटाफट बताओ भी कमेंट बॉक्स में, एक्यूजेटिव केस क्या होता है, बताओ भी क्या होता है, एक्यूजेटिव केस क्या होता है, बताओ भी। ये ऑब्जेक्ट बताता है। जब किसी नाउन को ऑब्जेक्ट की फॉर्म में यूज किया जाए तब वो ये कहलाता है। ठीक है, अब एक चीज और लिखिए आप लोग, dative, D A T I V, dative case कौन सा होता है? D A T I V, dative case कौन सा होता है? और फिर बताइएगा डेटिव और एक्यूजेटिव केस में क्या डिफरेंस होता है। A double C U S A T I V, accusative case और डेटिव केस में क्या डिफरेंस होता है? ये क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, फटाफट इस क्वेश्चन को बताइएगा कि सर डेटिव केस ये होता है और एक्यूजेटिव केस ये होता है, बताओ भी क्या होता है दोनों। ये हमने बता दिया कि ऑब्जेक्टिव फॉर्म होती है, नन ऑफ these इसका आंसर है नहीं। इस क्वेश्चन का आंसर आपको मिल गया होगा कि ये संबोधन के लिए है, तो इसका आंसर तो आपको मिल ही गया होगा कि इसका आंसर क्या है, बी है। लेकिन हम तो एक क्वेश्चन में कई चीजें ढूंढने के आदी हैं, कई चीजें समझने के आदी हैं। तो बताइए भाई, ये आपका ऑब्जेक्ट जो होता है डेटिव, ये इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट के लिए आता है, और ये जो आता है ये किसके लिए, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट के लिए आता है। <clears throat> चलो भाई नेक्स्ट पढ़ते हैं। Next question, identify the sentence with demonstrative adjective. Adjective आपने पढ़े, एडजेक्टिव के प्रकार पढ़े। एक प्रकार होता है डिमॉन्स्ट्रेटिव, डिमॉन्स्ट्रेट करना। कौन कौन से डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव होते हैं आप जानते होंगे, पहचानते होंगे, इनमें से ढूंढिएगा भाई, फटाफट ढूंढो भाई। पहला सेंटेंस है he said the same thing, he said the same thing two और थ्री टाइम्स। इसमें है क्या? डिमॉन्स्ट्रेटिव, जो पॉइंट आउट करता हो उसको डिमॉन्स्ट्रेटिव कहते हैं। जो आपको बताता हो कि ये जो पॉइंट आउट के लिए काम आता हो उसको क्या कहते हैं? डिमॉन्स्ट्रेटिव कहते हैं। इसमें जो सेम वर्ड है ये डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है।
क्या है ये? डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है। थिंग नाउन है, उसके लिए यूज हुआ है, एडजेक्टिव है। कौन सा एडजेक्टिव है? डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है। डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव क्या होता है इसकी जानकारी आपको होनी चाहिए। वे एडजेक्टिव जो पॉइंट आउट करने के काम आते हैं वो क्या कहलाते हैं? डिमॉन्स्ट्रेटिव कहलाते हैं। उसके बाद देखिएगा, this man came here today, इसमें जो एडजेक्टिव यूज हुआ है वो कौन सा है? दिस है। कौन सा बेटा इसमें? This. Clear है? उसके बाद मैन जो है ये नाउन है, ये this man ये पॉइंट आउट करने के लिए बताया हुआ है, इसलिए ये भी कौन सा है? डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है। दो हो गए। तीसरा बताओ भाई, तीसरे में भी डिमॉन्स्ट्रेटिव है या नहीं है? These dogs, these dogs, ये आपका नाउन और ये आपका कौन सा? डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव। पुराने पेपर्स उठा के देखोगे तो पता चलेगा आपको कि इस प्रकार के क्वेश्चंस एग्जाम में आए हुए हैं या नहीं आए हुए हैं। आपको ये पता चलेगा कि सर ने जो पेपर सेट किया है, जो पेपर तैयार किया है, क्या वो एग्जाम ओरिएंटेड है या फिर ऐसे ही कहीं से कुछ भी उठा के क्वेश्चंस दे दिए, हमें डराने के लिए दे दिए, या फिर हम कम आंसर कर पाए इसलिए दे दिए, या फिर सर ने बहुत इजी इजी क्वेश्चंस दिए हैं लेकिन कॉन्सेप्ट वाले क्वेश्चंस दिए हैं, ऐसे क्वेश्चंस दिए हैं जिनमें एक क्वेश्चन से कई बातें क्लियर होती हों। इसका आंसर है ऑल ऑफ these. है क्या बेटा? हाँ, सबके सब में क्या है? डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव यूज हुआ है। चलो अभी नेक्स्ट बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सात पे चलिएगा। Prosperous men are not always more happy than unlucky ones. बताओ भाई इसमें क्या है, पूछा क्या है? The underlined word is, इसमें जो अंडरलाइंड वर्ड था वो वंस था। क्या था भी आपके टेस्ट में? इसमें अंडरलाइंड वर्ड वंस था। बताओ इसमें वंस कौन सा Parts of Speech है? ऑप्शन आपके पास है डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव, तो क्या ये एडजेक्टिव है क्या? पहले तो ये तय करो एडजेक्टिव है या नहीं है। ये क्या है बताओ, अनलकी क्या है? अनलकी कौन सा Parts of Speech है? चलो अनलकी समझ में नहीं आ रहा, लकी बता दो। Lucky, L U C K Y, lucky boy, lucky girl, lucky day. बताओ क्या है यहां, ये कौन सा Parts of Speech है? बताओ बेटा फटाफट बताइएगा, ये कौन सा Parts of Speech है? लकी, ये क्या है? बॉय, नाउन। ये क्या है? लकी, नाउन को मॉडिफाई करने वाला एडजेक्टिव। लकी जब एडजेक्टिव है तो अनलकी भी क्या है? L U C K Y, unlucky भी क्या है? जब लकी एडजेक्टिव है तो अनलकी भी क्या है? ये भी एडजेक्टिव है। क्लियर होगी बात? ये ये भी एडजेक्टिव है और ये एडजेक्टिव है तो इसका मतलब इसके बाद कौन आएगा?
या तो नाउन आएगा या क्या आएगा, प्रोनाउन आएगा। तो ये जो वर्ड आपका है ये कौन है, प्रोनाउन है। इसका मतलब ये एडजेक्टिव है ही नहीं। डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन, रिलेटिव प्रोनाउन ये नहीं होते हैं। आप जानते हैं रिलेटिव प्रोनाउन कौन कौन से होते हैं? फटाफट कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा सर ये ये रिलेटिव प्रोनाउन होते हैं और ये ये रिलेटिव एडवर्ब होती हैं। जब आपको ने पढ़ा हु, हुम, हुज, उसके बाद आपने पढ़ा वेन, वेहर, तब आपने पढ़ा कि इनमें से कुछ तो क्या है, रिलेटिव प्रोनाउन है और कुछ इसमें क्या है, रिलेटिव एडवर्ब है। कुछ इसमें रिलेटिव एडवर्ब है, तो आपको पता होना चाहिए। देखो कोई भी क्वेश्चन एग्जाम में आता है, कोई भी क्वेश्चन टेस्ट में आता है, उससे रिलेटेड सारी चीजें एक बार दिमाग में फटाफट रिवाइज किया करो कि सर ने पूछा रिलेटिव प्रोनाउन, तो भाई होते कौन कौन से रिलेटिव प्रोनाउन। रिलेटिव प्रोनाउन में हमें क्या याद रखना चाहिए था, हमें विच और दैट का प्रयोग ज्यादा समझना चाहिए था। हमें क्या है, हु का और हुम का प्रयोग ज्यादा समझना चाहिए था, ऐसा सर ने बताया था, ठीक है। तो ये उसके बाद में रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन कौन से होते हैं, फटाफट याद करो कौन से होते हैं रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन, फटाफट कमेंट बॉक्स में लिख के बताओ। आपकी अंगुलियां चलती रहनी चाहिए कि सर ये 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 फटाफट क्या होते हैं, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन होते हैं। एक बार अच्छे से रिवीजन हो जाएगा चीजों का, ठीक है भाई। तो ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, तो ये क्या है आपका डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन है ये, ठीक है। ये क्या आपका डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन है। समझ में आ गई बात? क्वेश्चन का स्तर, इस प्रकार के स्तर के क्वेश्चंस आप सॉल्व करेंगे तब आपका कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा और एग्जाम में मार्क्स भी बढ़ेंगे। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन फटाफट चलो भाई। क्वेश्चन नंबर एट, ये है आपका question number eight. He is the same man came here yesterday. He is the same man came here yesterday. Relative pronoun का क्वेश्चन है। आपके पास ऑप्शन है हु, उसके बाद आपके पास ऑप्शन है दैट, उसके पास ऑप्शन है विच और उसके पास ऑप्शन है हुम। क्या आना चाहिए यहां, फटाफट बता दीजिएगा। This is the man who came here yesterday. ऐसा लगता है कि क्या आना चाहिए, हु आना चाहिए, लेकिन नहीं आएगा, हु नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा, क्यों नहीं आएगा? जब द सेम वर्ड का यूज किया गया हो और उसके बाद आपको रिलेटिव प्रोनाउन लिखना हो, तब आप हु विच की बजाय क्या लिखेंगे, दैट का प्रयोग करेंगे। किसका प्रयोग करेंगे बेटा? That, T H A T, that का प्रयोग करेंगे। यदि आपको ऑल के बाद किसका प्रयोग करना पड़े, रिलेटिव प्रोनाउन का प्रयोग करना पड़े, तो आप किसका प्रयोग करेंगे, दैट का प्रयोग करेंगे। यदि आपको superlative degree, S U P E R L A T I V, क्या बेटा, यदि आपको सुपरलेटिव डिग्री के बाद किसका प्रयोग करना पड़े? This is the best movie that I have ever seen. This is, this is the, आप लोग भी कोई सेंटेंस बना सकते हैं, अपनी मर्जी का बना के देखिएगा। This is the best movie that I have ever seen, that I have ever seen. ये बेस्ट मूवी है जो मैंने आज तक कभी देखी है। क्या लिखा हमने? The best की वजह से क्या लिख दिया? दैट लिख दिया। ठीक है। She is the wisest girl that I have ever met. She is the wisest girl. The wisest superlative degree क्या लिख दिया हमने? द लिख दिया। ठीक है। उसके बाद में the only, क्या बेटा? The only के साथ भी किसका प्रयोग किया जाता है? आर्ट, सॉरी, that का प्रयोग किया जाता है। Man is the only creature, man is the only animal that can laugh. आदमी अकेला प्राणी है जो क्या कर सकता है? हंस सकता है। मैन is the man, यहां लिख देता हूं आप लोगों के लिए, man is the only animal, man is the only animal that लिखें आप, that can laugh, L A U G S. आदमी अकेला प्राणी है जो हंस सकता है। आपने किसी दूसरे प्राणी को हंसते हुए देखा क्या? नहीं देखा, हंस ही नहीं सकता। तो ये आपकी चीजें समझ में आ गई होगी। चलो अभी नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे, इसमें दैट क्यों आया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, question number 9, which of the following is an example of cognate object. एक अलग प्रकार का ऑब्जेक्ट। कितने प्रकार के ऑब्जेक्ट आप जानते हैं, लिख के बताओ भाई, कितने प्रकार के ऑब्जेक्ट्स आप जानते हैं, लिखो, रिवीजन हो जाएगा आपका, इसमें क्या नुकसान है भाई। आप अगर लिखेंगे तो इसमें क्या नुकसान है, आपका ही रिवीजन होगा चीजें। आप अगर ये सुन रहे हो कि सर 2 मिनट बाद में या 1 मिनट बाद में आंसर बता देंगे, तो फिर क्या मतलब निकलेगा। आप लोग पढ़ो, आप लोग इसको देखो, आप सोचो, एग्जाम आपको देनी है बेटा, सर को थोड़ी ना देनी है एग्जाम, एग्जाम तो आपको देनी है, आपको पास होना है, इसलिए मेहनत भी आपको ही करनी है, सही दिशा में करनी है। लिखो फटाफट, सोचो इस पे कि कॉग्नेट ऑब्जेक्ट क्या होता है। ऑब्जेक्ट क्या होता है पहले तो ये सोचो। ऑब्जेक्ट के बाद आप ये सोचो कि डायरेक्ट ऑब्जेक्ट क्या होता है, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट क्या होता है। थोड़े दिन पहले भी हमने एक टेस्ट का सॉल्यूशन किया था, उसमें हमने पढ़ाया था आपको डायरेक्ट ऑब्जेक्ट क्या होता है। उसके बाद इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट क्या होता है, उसके बाद इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट के बाद में प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट क्या होता है, प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट क्या होता है ये बताओ। और आज एक नया ऑब्जेक्ट, डायरेक्ट, इनडायरेक्ट, प्रेपोजिशनल के बाद आज एक नया ऑब्जेक्ट, और वो कौन सा है? वो है आपका कॉग्नेट ऑब्जेक्ट। ये क्या होता है पहले समझ लेते हैं। C O G N A T, cognate object का मतलब होता है वे वर्ब जो अक्सर अपने साथ ऑब्जेक्ट नहीं लेती हैं। The verbs which are generally used intransitively, वे क्रियाएं जो अक्सर इंट्रांजिटिवली यूज होती हैं, लेकिन यदि उनके पास उन्हीं वर्ब से बना हुआ नाउन ऑब्जेक्ट के रूप में आ जाए तो वो ऑब्जेक्ट कॉग्नेट ऑब्जेक्ट कहलाता है। कैसे भी, कैसे? जैसे he slept a sound sleep, वो एक शानदार नींद सोया। तो स्लीप वर्ब और स्लीप ही क्या है आपका ऑब्जेक्ट। चलो इसमें देखते हैं पहले, ये देखो, a horse is a four legged animal. इसमें कहीं ऑब्जेक्ट दिख रहा है क्या आपको? इसमें तो ऑब्जेक्ट है ही नहीं। ये आपकी linking verb, a horse is a four legged animal. चलो भाई एक काम करो आप लोग, इसका पैटर्न बताओ, फटाफट बताओ, इस सेंटेंस का पैटर्न बताओ। क्या ये सेंटेंस SPO का है? क्या ये पैटर्न SPC का है? क्या ये पैटर्न SPCA का है? क्या ये पैटर्न SPOA का है? कौन सा पैटर्न है इसका? एक क्वेश्चन और आपके सामने आ गया, बताओ ये सेंटेंस कौन से पैटर्न का सेंटेंस है? ये इज कौन सी वर्ब है? ये इज लिंकिंग वर्ब है। ये क्या है? अ फोर लेग्ड एनिमल, ये आपकी नाउन फ्रेज है। क्या है ये? नाउन फ्रेज, एनपी है, जिसका एनिमल हेडवर्ड है। और लिंकिंग वर्ब के बाद यदि एनपी आती है तो वो क्या होती है? कॉम्प्लीमेंट होती है। तो इसकी जो स्ट्रक्चर है वो क्या है? SPC है, ऑब्जेक्ट है ही नहीं कहीं, कॉग्नेट तो छोड़ो कोई ऑब्जेक्ट नहीं है, इसका मतलब ये आंसर नहीं है। The man has fallen asleep, the man has fallen asleep. चलो भाई इसका भी पैटर्न बताओ। जब इस सेंटेंस के हम इस क्वेश्चन के जब, अ, ऑप्शंस लिख रहे थे तब हमने एक चीज को ध्यान रखा कि इन बच्चों को साथ-साथ एक चीज और बता देते हैं, कॉम्प्लीमेंट के दो तीन क्वेश्चन ले लेते हैं, तो ये भी कॉम्प्लीमेंट है। The man has fallen asleep. कई बच्चों को लगेगा सर इसमें कहां कॉम्प्लीमेंट है? इसमें बेटा ये जो अस्लीप है ये कॉम्प्लीमेंट है। कई बच्चों को लग रहा होगा नहीं नहीं सर समझ में नहीं आया। अरे भाई समझो क्यों समझ में नहीं आया, अस्लीप कौन सा Parts of Speech है ये बताओ तब समझ में आएगा। अस्लीप कौन सा Parts of Speech है तब समझ में आएगा, ठीक है, कि ये कॉम्प्लीमेंट क्यों है। मैं आपको बता रहा हूं ये कॉम्प्लीमेंट है, क्लियर हो गई। अब देखिएगा ये he went a long way, he went a long way.
He went, क्या गया वो? अ लॉन्ग वे। देखिएगा ये जो वेंट है इसी को क्या गया हुआ है, ये भी जाना ही है और ये भी क्या है आपका वे है। इस प्रकार के जब सेंटेंस होते हैं तो उनमें ये जो वेंट वर्ब है ये अक्सर कैसे यूज होती है, ये जो आपकी वर्ब यूज होती है ये यूज होती है इंट्रांजिटिवली। वेंट वर्ब इंट्रांजिटिवली है, यानी गो वर्ब कैसी है, इंट्रांजिटिवली है। गो वर्ब कैसी बेटा, इंट्रांजिटिवली है, लेकिन इसके साथ ही लॉन्ग वे है, इसको यूज किया हुआ है, तो ये इसका ऑब्जेक्ट माना जाता है। ठीक है, इस प्रकार के ऑब्जेक्ट को क्या कहते हैं, कॉग्नेट ऑब्जेक्ट कहा जाता है। समझ में आ गई बात? ये ये ठीक तरीके से ऑब्जेक्ट नहीं होते हैं, अक्सर ये क्या नहीं होते हैं, ऑब्जेक्ट नहीं होते हैं, ये इसी वर्ब का क्या होता है, नाउन बनाया हुआ होता है, इसलिए इसको क्या कहते हैं, क्या कहते हैं, कॉग्नेट ऑब्जेक्ट होते हैं। पूरी तरीके से प्योर फॉर्म में ये ऑब्जेक्ट नहीं होते हैं, इसलिए इनको क्या कहते हैं, कॉग्नेट ऑब्जेक्ट कहते हैं। समझ में आ गई बात? आगे एक सेंटेंस और है, क्या है भाई ये देखिएगा, इसको थोड़ा सा देखते हैं। The stag continued running and jumping, तो इसमें भी किसी प्रकार का ऑब्जेक्ट नहीं है। अब हम पढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। That's question number 10, they expect to succeed. They expect to succeed. बताओ भाई इसमें क्वेश्चन क्या पूछा हुआ है? The finite used, question है आपका, the finite used in the above sentence has been used as infinitive है। क्या लिखा हुआ है? द इन्फिनेटिव यूज्ड इन, तो इन्फिनेटिव कहां है इसमें? ये है टू इन्फिनेटिव। समझ में आ गई? ये टू इन्फिनेटिव किसके रूप में यूज हुई है? क्या ये सब्जेक्ट ऑफ द वर्ब है? नहीं है। सब्जेक्ट तो कौन है? दे है। क्या ये ऑब्जेक्ट ऑफ द वर्ब है? क्या कॉम्प्लीमेंट ऑफ द वर्ब है? नहीं, कॉम्प्लीमेंट भी नहीं है। ये क्या है? इस वर्ब का ऑब्जेक्ट है। ये इस वर्ब का क्या है बेटा? ये ऑब्जेक्ट है। जो इन्फिनेटिव होती हैं वो सब्जेक्ट के रूप में भी यूज हो सकती हैं, ठीक है। इन्फिनेटिव जो है वो ऑब्जेक्ट के रूप में भी यूज हो सकती हैं। इन्फिनेटिव जो है वो कॉम्प्लीमेंट के रूप में भी यूज हो सकती हैं। जब आपने इन्फिनेटिव पढ़ी थी तो ये तीन चीज आपने जरूर पढ़ी होगी। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? Point out the sentence in which participle has been used attributively, predicatively. दो तरीके से यूज हो सकती हैं, एक प्रेडिकेटिवली और एक एट्रीब्यूटिवली। प्रेडिकेटिवली जो प्रेडिकेट में यूज हो, एट्रीब्यूटिवली जो कहां पहले यूज हो। देखो कहां, ए रोलिंग स्टोन, पहले तो आपको ये ढूंढना पड़ेगा कि पार्टिसिपल है कहां इसमें। बहुत सारे बच्चों को तो यही नहीं पता पार्टिसिपल क्या होती है, कैसे यूज होती है, तो वो फिर इस क्वेश्चन का आंसर नहीं कर सकते। पार्टिसिपल क्या होती है? Verbal adjective. Participle, P A R T I C I P L E, क्या लिखा हुआ बेटा? पार्टिसिपल। क्या होती है पार्टिसिपल? वर्बल एडजेक्टिव। जो वर्ब और एडजेक्टिव का काम करती हो वो क्या कहलाती हैं? पार्टिसिपल कहलाती है। ये यहां पार्टिसिपल है। रोलिंग स्टोन, स्टोन क्या है आपका? नाउन है, और इस नाउन के लिए ये यूज हुआ है रोलिंग शब्द, ठीक है। तो ये आपकी क्या है? एडजेक्टिव है। कौन सा एडजेक्टिव है? पार्टिसिपल एडजेक्टिव है। इसका मतलब ये पार्टिसिपल है, ये मान लो आप। क्लियर हो गई। कहां यूज हुई है? एट्रीब्यूटिवली है ये। ये देखिएगा यहां एट्रीब्यूटिवली, आपने जब एडजेक्टिव को पढ़ा होगा तो उनके यूज पढ़े होंगे एट्रीब्यूटिवली, प्रेडिकेटिवली, बिल्कुल वही सेम ये है। ये इससे पहले आई है, इसका मतलब ये क्या है? एट्रीब्यूटिवली है, ठीक है। तो यही आपका क्या है, इसका आंसर हो जाएगा। ये देखिएगा, he became alarmed, he became alarmed, ये भी क्या है? ये भी पार्टिसिपल है, पास्ट पार्टिसिपल है, लेकिन ये कैसी यूज हुई है? प्रेडिकेटिवली यूज हुई है, ठीक है। ही के लिए क्या यूज हुई है? अलार्म शब्द यूज हुआ है, ये पार्टिसिपल है। ये कैसी पार्टिसिपल है? प्रेडिकेटिवली यूज है। समझ में आ गई बात? We found him sleeping, we found him sleeping, him के लिए आया है स्लीपिंग, कैसे यूज हुई है? बोलिए भाई कैसे यूज हुई है? ये यूज हुई है predicatively. Yes, I heard him crying, crying भी क्या है? पार्टिसिपल यूज हुई है, और ये पार्टिसिपल भी कैसे यूज हुई है? प्रेडिकेटिवली यूज हुई है। इसका मतलब हमने आपको दो चीज बताई है, पार्टिसिपल किस प्रकार से एट्रीब्यूटिवली यूज होती है और किस प्रकार से प्रेडिकेटिवली यूज होती है। समझ में आ गई बात? चलो अभी आगे बढ़ते हैं। Question number 12, This rose is more faded than that. Identify the participle used in the above sentence. आपको ढूंढना क्या है? ये देखिएगा भाई, This rose is more faded than that. Identify the participle. आपको पार्टिसिपल ढूंढना है। क्या दिस पार्टिसिपल है? क्या नहीं है। दिस तो क्या है? डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है। रोज क्या है आपका? नाउन है, और इस नाउन के लिए यूज हुआ हुआ क्या है? डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है। उसके बाद देखिएगा रोज क्या है? रोज तो नाउन है, रोज क्या है? नाउन है। फेडेड, ये आपकी पार्टिसिपल है। ये क्या है? पार्टिसिपल है। कौन सी पार्टिसिपल है? पास्ट पार्टिसिपल है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं भाई फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके हैं, आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करें फटाफट। पढ़ो पहले तो इसको और फिर इसको सॉल्व करो। He is rich enough to buy a car but he does not have enough money to buy a house. बताओ भाई फटाफट बताओ। अंडरलाइन वर्ड कौन कौन से हैं ये पूछना चाह रहे होंगे। एक तो ये इनफ है और एक ये इनफ है। अब बताओ, he is rich enough to buy a car but he does not have enough money to buy a house. Sentence का मीनिंग आप समझ गए होंगे, उस पर हम चर्चा नहीं करेंगे, हम तो थोड़ी एडवांस लेवल की चीजें सीखने की कोशिश करते हैं। बताओ भी क्या है इसमें, दोनों इनफ हैं। ये इनफ किसके लिए आया है ये बताओ पहले तो। ये इनफ आया है रिच शब्द के लिए आया है, रिच इनफ। और रिच शब्द जो है ये कौन सा Parts of Speech है ये बता दो आप तो। रिच शब्द कौन सा Parts of Speech है सब जानते हैं, मेरे विनर्स तो कम से कम जरूर जानते हैं क्योंकि उन्होंने बहुत अच्छे लेवल की तैयारी कर रखी है। इतने अच्छे लेवल की तैयारी कर रही है कि, कि वो बस आतुर हैं कि कब हम एक शानदार सा एग्जाम दें और बहुत अच्छी रैंक के साथ हमारा सिलेक्शन हो, ये चाहते हैं। इसलिए वो जानते हैं, छोटी-छोटी चीजें सब जानते हैं। रिच एडजेक्टिव है और एडजेक्टिव के लिए जो शब्द आए वो क्या होते हैं, एडवर्ब होती हैं। तो यहां क्या है, एडवर्ब। <coughs> सॉरी भाई, दूसरा देखिएगा इनफ मनी। यहां इनफ किसके लिए आया है, यहां इनफ किसके लिए आया है, मनी के लिए। तो ये कौन सा Parts of Speech है, M O N E Y. ये कौन सा Parts of Speech है, ये आपका नाउन है। और जो नाउन के लिए आए वो कौन होता है, वो एडजेक्टिव होता है, वो डिटर्मिनर होता है। तो अब आप जान गए कि ये कौन सा, इसका सही आंसर है सी, सॉरी बी। चलो अभी आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक टेस्ट का सोल्यूशन ठीक से कर लो, उसमें बहुत सारी चीजें समझ लो। Identify the sentence in which the verb open has been used intransitively. नीचे चार सेंटेंस हैं, आपको बताना यह है कि कौन से सेंटेंस में ओपन वर्ब इंट्रांजिटिवली यूज हुई है। बताओ भाई कौन से में हुई है, सेंटेंस पढ़ने से ही पता चलेगा। पहला देखो, ही ओपन्ड the door.
इसमें तो ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट है कि नहीं अभी? और जिस वर्ब के साथ ऑब्जेक्ट हो वो क्या होती है? ट्रांजिटिव वर्ब होती है। T R A N S I T I V, क्या होती है वो? ट्रांजिटिव वर्ब होती है। पूछा क्या है? क्या पूछा है? पूछा है आपको इंट्रांजिटिव। क्या पूछा बेटा? इंट्रांजिटिव पूछा है। ये भी चीज समझ में आ गई। दूसरा देखिएगा, द डोर ओपन्ड, क्या लिखा हुआ है? द डोर ओपन्ड, इसमें कहीं भी ऑब्जेक्ट नहीं है, ये आपकी वर्ब और इसमें कहीं भी क्या नहीं है, ऑब्जेक्ट इसमें नहीं है। उसके बाद देखिएगा, he could not open the door, इसमें भी क्या है? ऑब्जेक्ट है, he could not open the door. इसमें why did he, why did you open the door, इसमें भी क्या है? ऑब्जेक्ट है। तो इंट्रांजिटिवली जो वर्ब यूज हुई है वो कौन सी हुई है? द डोर ओपन्ड। क्या आंसर है भाई इसका आपका? आपका सही आंसर जो है वो कौन सा है? बी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट बढ़ो भाई, question number 15, which of the following is not true, इनमें से कौन सी बात सही नहीं है? अच्छा क्वेश्चन है। इन मोस्ट क्वेश्चंस यानी interrogative sentences there is inversion of the subject and auxiliary. क्या कह रहा है अभी? ज्यादातर जो क्वेश्चंस हैं उनमें क्या होता है? इन्वर्जन होता है सब्जेक्ट और ऑक्सिलरी का। He is, he is playing, ध्यान से समझो बेटा, ही इज प्लेइंग। अब इसको जब क्वेश्चन बनाएँगे तो इन्वर्जन होगा किसका? सब्जेक्ट एंड ऑक्सिलरी का, यानी सब्जेक्ट की जगह कौन जाएगी? ऑक्सिलरी, ऑक्सिलरी की जगह कौन आएगा? सब्जेक्ट। ऐसे तो करेंगे, इज ही प्लेइंग, ऐसे लिखोगे क्या? बोलो भाई, ऐसे ही लिखेंगे तो ये बात तो बिल्कुल ठीक है, समझ में आ गई। In questions a question word can be subject, object, complement और एडवर्बियल। हाँ ये सही बात है। क्वेश्चन जो वर्ड है कौन से आपके? वेयर आर यू गोइंग, ये सेंटेंस आपका subject, where are you going. अब आपसे पूछें कि इसमें वेयर कौन सा Parts of Speech है, तो वेयर इसमें एडवर्ब है, वेयर क्या है इसमें? एडवर्ब है। उसी तरह से who broke the chair, who broke the chair, who broke the chair, आपसे पूछें कि इसमें हु क्या है? सब्जेक्ट है, वेयर क्या है? एडवर्ब है। इसका मतलब ये देखो, ये कह रहा है in questions a question word can be subject, object, complement, ये सब हो सकता है, इसका मतलब ये भी ठीक है।
When a question word is the subject there is no inversion. जब क्वेश्चन वर्ड क्या होता है, सब्जेक्ट होता है, ये देखो यहां, ऐसी स्थिति में जब हु होता है तब इन्वर्जन नहीं होता, ये भी सही बात है, ठीक है। उसके बाद देखिएगा, if there is more than one auxiliaries, एक से ज्यादा ऑक्सिलरी होती हैं, in question all the auxiliaries come before the subject, सारी की सारी ऑक्सिलरी सब्जेक्ट से पहले आती हैं, नहीं। Have been दो हैं तो क्वेश्चन बनाते समय सब्जेक्ट से पहले have been दोनों लाते हो क्या? Will have been तीन हैं तो क्या क्वेश्चन बनाते समय सब्जेक्ट से पहले will have been तीनों लाओगे या सिर्फ विल लाओगे? इस बात का जवाब दे दो बस, सिर्फ विल लाओगे तीनों लाओगे? सिर्फ विल लाएंगे, इसका मतलब ये बात आपकी सही नहीं है, तो ये करेक्ट आपका नहीं है। क्वेश्चन नंबर 16 देखिएगा, yes, the twins are visiting an uncle of, देखिएगा अंकल ऑफ देयर्स, ऑफ के बाद में प्रोनाउन आना चाहिए और देयर्स क्या है, प्रोनाउन है। क्या नहीं आना चाहिए? There them नहीं आना चाहिए, क्या आना चाहिए? देयर्स आना चाहिए, उनके अंकल की बात है तो देयर्स आना चाहिए, ठीक है। आसान सा क्वेश्चन था, चलो आगे बढ़ते हैं। Question number 17, question number 17, the owner's name, owner का जो नेम है वॉज पेंटेड ऑन, ऑनर का नेम पेंटेड था, कहां पेंटेड था? Of the van, each side of the van, both sides of the van, both A and B, neither A and B. बताओ भी क्या है क्वेश्चन, क्या है ये समझ में आया कि नहीं आया, पहले तो ये बताओ। द ऑनर्स नेम, ओनर का नेम पेंटेड था वेन के दोनों साइड में, ये कहना चाह रहा है। हर एक साइड में कह दो, अगर हर एक साइड में कहोगे तो क्या आएगा? ईच साइड आएगा। क्या आएगा? ईच साइड। दो के लिए किसका प्रयोग करते हैं? ईच का प्रयोग करते हैं। दो से ज्यादा के लिए किसका प्रयोग करते हैं? एवरी का प्रयोग करते हैं। दो के लिए किसका प्रयोग करते हैं? बोथ का प्रयोग करते हैं। लेकिन ईच के बाद में नाउन कैसा आएगा? नाउन आपका सिंगुलर आएगा, और इसके बाद में बोथ के बाद में क्या आएगा? बोथ के बाद में आपका प्लूरल आएगा। तो ये दोनों क्या है? सही है। तो बोथ ए एंड बी इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 18 देखते हैं। Question number 18, I visit my parents, मैं अपने पेरेंट्स को विजिट करता हूं for weeks, each four weeks, every four week, either four week, neither four week. जिन बच्चों ने पढ़ा है वो जानते हैं कि एवरी का प्रयोग एक ऐसी स्थिति भी है जब प्लूरल के साथ भी किया जाता है।
एवरी का प्रयोग एक ऐसी स्थिति भी है जब किसके रूप में क्या, प्लूरल के साथ किया जाता है, इंटरवेल बताने के लिए, अंतराल बताने के लिए। एवरी थ्री आवर्स, हर तीन घंटे से, एवरी फाइव डेज, हर पांच दिन से। I take these medicine every four hours, हर चार घंटे से। तो उसी प्रकार से एवरी फोर वीक्स आएगा इसमें। क्या आएगा बेटा इसमें? एवरी फोर वीक्स आएगा। समझ में आ गया? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number nineteen। A dishwasher use electricity. अच्छा सेंटेंस है, बस आपको इतना ही समझना है कि आपको ए नंबर ऑफ लिखना है या अनकाउंटेबल नाउन, या ए ग्रेट डील ऑफ लिखना है। दोनों में अंतर क्या है? ए नंबर ऑफ का प्रयोग जो होता है वो काउंटेबल प्लूरल के लिए होता है। किसके लिए होता है बेटा? काउंटेबल प्लूरल के लिए। और a great deal of, a good deal of, क्या लिख सकते हैं आप लोग यहां? ए गुड डील ऑफ भी लिख सकते हैं, ए ग्रेट डील ऑफ भी लिख सकते हैं, ठीक है। ये होता है अनकाउंटेबल के लिए, तो इसलिए यहां आ जाएगा a great deal of. A lot of दोनों के लिए प्रयोग होता है, ये आप जानते हैं। अब आते हैं अपन आज के लास्ट क्वेश्चन पे, और ये है आपका इस टेस्ट का अंतिम क्वेश्चन। बताना जरूर भाई किसके कितने क्वेश्चन सही होते हैं, और आप लोगों को टेस्ट कैसा लगा ये भी बताना, और अपने साथियों के साथ साझा जरूर करना, शेयर जरूर किया करो। कितनी अच्छी अच्छी चीजें आप लोगों को देखने को सुनने को मिलती हैं, समझने को मिलती हैं। सभी लोगों का अधिकार है, उन तक पहुंचनी चाहिए, ये उनका हक बनता है, और आप लोगों की जिम्मेदारी बनती है कि आप लोग उन लोगों तक पहुंचाएं, शेयर करें, साझा करें। We heard the signal clearly. Clearly word क्या है पहले तो ये बताओ, क्लियरली वर्ड क्या है? We hear the signal clearly, ये है ही नहीं, मानो यहां कुछ यूज नहीं करना आपको। क्लियरली वर्ड क्या है? एडवर्ब। क्या है बेटा? एडवर्ब। आपको एडवर्ब के लिए कोई शब्द यूज करना है। ये सारे शब्द फेयर, फेयरली, बहुत अच्छे से क्लियर तरीके से, इसका मतलब एडवर्ब के लिए यूज करना है तो क्या आएगा? एडवर्ब को मॉडिफाई करने वाला शब्द कौन होता है? एडवर्ब ही तो होता है। कौन होता है? एडवर्ब ही होता है। और इसमें फेयरली एडवर्ब है, फेयर एडजेक्टिव है, फेयरली क्या है? एडवर्ब है। तो इसका बी आंसर आपका क्या है? सही हो जाएगा। इस प्रकार से आज का ये टेस्ट था जिसका हमने सोल्यूशन किया। कोशिश की मैंने कि आपको बहुत सारी चीजें समझाने का प्रयास करूं। आशा करता हूं कि चीजें आपको ठीक लगी होंगी। Thank you, thank you very much.